आपको बता दे जब वास सुबा पर अपनी पत्नी के साथ जा रहे थे तब दो बाइक सवारों ने उनकी हत्या कर दी इस घटना ने उत्तरपदेश की सुरक्षा व्योस था उत्तरपदेश सरकार के गालों पर करारा तमाचा जडा है आपको बतादे जिसके बाद लखनों के कमिशनर सुजीत पांडे ने उन संदिक तरवक्तियों की सीसी टीवी फोटेश जारी की है और बताया है जो भी इनकी पहचान बताएगा उसको पचास हजार का इनाम दिया जाएगा और उसकी पहचान को गोपनिय रखा जाएगा इस गटना के बाद संयुकता भाटिया लखनों के मेर संयुकता भाटिया बैकुन धाम पहुची और उन्होंने रंजीत बच्चन की पत्नी को सांत्वना दी देखिए हमारे संबादाता राजन सिंग की एखास रिपूर्ट इतवार की सुबा एक पर फिर अपराधियों की गोली से शहर भूज उठा जिंदगी सहम गई सांसे रुख गई गाड़ियों की रफ्तार धीमी हो गई कौन है ये अपराधी जिने अपरात करने में कानून का डर नहीं कब तक शहर में जाने जाती रहेंगी और कब तक अप अपराधी खुले आम अपरात कर घूमते रहेंगे ऐसा माना जा रहा है सरकार अपराधियों की उपर लगाम कस्ने में नकाम दिखाई दे रही है हम आपको बता दे इतवार की सुबा करीब 6 बजे विश्व हिंदू महासभा के नेता रंजीत बच्चन को गोली मार कर हत्या कर दी गई जिससे पूरा शहर काप उठा आपको बता दे पुलिस कमीशनर सुजीत पांडे ने जगरने हत्या को लेकर संदिक्त दिखने वाले व्यक्ति की तस्वीर जारी किया है साथ उन्हों ने यह भी बताया संदिक्त दिखने वाले यूवक की पहचान बताने वाले को पचास हजार रुपे का इनाम दिया जाएगा संदिक द्वेत्टी की पहचान बताने वाले की पहचान को गोपनिय रखा जाएगा वहीं लखनों के महापौर संयुकता भाटिया ने बैकुन धाम जाकर मृतक रंजीत बत्चन की पत्नी को संतावना देकर अपराधियों को जल पकड़ जाने का आशवासन दिया देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे अलाइव 24 निउस चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दवाएं